हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to cook with NK. आज हम बनाएंगे मूंग की दाल के पकोड़े। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मूंग दाल की सब्जी लेंगे, जो लेफ्ट ओवर है वो लेंगे और उसे एक बाउल में निकाल लेंगे। आपके पास जितनी भी बची है उतनी आप ले सकते हैं। और उसमें कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज डालेंगे। मैंने यहाँ पे एक कटोरी दाल ली है तो उसके हिसाब से ही सारे इंग्रेडिएंट्स डालूंगी। उसके बाद पुदीना और हरा धनिया ऐड कर देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा चम्मच जितना अजवाइन डाल देंगे। उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। उसके बाद उसमें तीन से चार टेबलस्पून बेसन ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरह से मसाले के साथ मिक्स कर देंगे। बिना पानी डाले उसका इस तरह से डो बना लेंगे और छोटे-छोटे पकोड़े करके फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे और एक-एक करके सारे पकोड़े उसमें ऐड करते जाएंगे। तो बस कुछ ही देर में हमारी जो bachi hui dal थी उसके क्रिस्पी से पकोड़े बनके तैयार हो जाएंगे और दाल का भी इसी तरह हम रीयूज़ कर लेंगे। सारे पकोड़े उसमें ऐड कर लेने के बाद उसे बीच-बीच में हिलाते रहेंगे और उसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और उसे हल्का सा गुलाबी होने तक फ्राई करते रहेंगे। पकोड़े अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं तो अब इसे एक प्लेट में निकाल के रख देंगे।
ये देखिए, एकदम क्रिस्पी से moong dal ke pakode बनके तैयार है। बिल्कुल कम टाइम में हमारा झटपट सा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी है? अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो उसे लाइक करें, शेयर भी करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दे और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। And thank you so much for watching this video.